बारिश और बार के बिगरते हालात की वज़े से टमाटर की कीमते उच्छाल पर हैं और पूरे देश में टमाटर की कीमते आस्मान छू रही है अलम यह है कि इस वक्त डेड़ सो से दो सो रुपे किलो के बीच में टमाटर बिक रहा है और अब देखिए कि किस तरीके से पूरे देश में केंद्र सरकार कम दरों पर टमाटर जो है वो इन मुबाइल वैंस के जरीए बेच रही है बात की जाए निफट की या एन सी सी एफ की दोनों ही जो संस्थाएं है वो टमाटर अब यहाँ पर सस्ती दरों में बेच रही है और इसी वज़े से आप देखिए यह एक बड़ी लाइन जो है वो टमाटर खरीदने के लिए यहाँ पर लगी हुई है एक सो साट रूप तो कितनी मुश्किल हो रही है है हम नहीं के लिए मैं यह बताएए कि बाहर कितनी मुश्किल है और यह मुबाईल वैन से कुछ रहत है ठीक है थोड़ी रहात है कि सस्ता मिल रहा है बाहर मेंगा है यही फर्क है कितना है बाहर रहे बाहर दुकानों पर जाता है तीन सो रुपे किलो दुकानों पर बंगाली मार्केट की और और सबजी वाले तीन सो रुपे किलो तो आपने कितने नोट निकाले है दो किलो लेंग तो चलिए ये तो बड़ी राहत की बात है कि 200 रुपे किलो तक टमाटर पहुंच गया और यहां पर 80 रुपे किलो में टमाटर मिल रहा और आप देखिए कि बड़ी संख्या में जो टमाटर है वो यहां पर मौझूद है आपको दिखाते हैं कि टमाटर का जो क्वालिटी है वो भी काफी अच्छा है देखिए यह वह टमाटर जो हिन वैंस से लिया गया भाया यह टमाटर वी ले जौँ यह एक्टमाटर बहुत मेहँगा है अच्छा कितनी राहत की बात है कितना लिया कितना लिया 3 किलो कितने का बड़ा जो 140 का अच्छा आगे दुकान तो आज थोड़ा राहत है क्या राहत है जो टमाटर बीच सुर्भाई किलो मिलता था वह मार्केट में 300 रुपे किलो है 400 रुपे किलो हरी मिर्च है नीवू 400 रुपे किलो है 400 रुपे किलो अदर के क्या खाएगा आदमी 100-200 रुपे सीनी कोई सब्धी नहीं है बेंगा इन्हें महलाओं के कमर तोड़ दी है किचन चलाना मुश्किल है बच्चे पानना मुश्किल है अच्छा तो आब अब यह 80 रुपे किलो टमाटर ले जाएंगी तो आज खुल के सब्जी बनाएंगे थोड़ा थोड़ा करके मिलनें बिल्कुल तो हर सब्जी की कीमत इस वक्त आसमान चू रही है लेकिन भगवान का शुक्र है कि सरकार की नींद बहुत जल्दी खुल गई है और अब लगभग दिल्ली में 22 आउटलेट पर सस्ती दरों में टमाटर मिल रहा है और पूरे देश में नेफेड और NCCF सस्ती द आगरवान दिली नीज 24